Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हम फिर से एक न्यू वीडियो लेकर आए हैं और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, खास करके environmental science UGC NET के लिए, और इससे अक्सर क्वेश्चंस आते ही आते हैं और ये थोड़ा सा बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूज़न भी होता है इसमें। तो आइए समझते हैं। Humic substances, humic humic substances से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये soil का टॉपिक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं ना ह्यूमस क्या है, व्हाट इज़ ह्यूमस. और ह्यूम फर्स्ट में हम लोग जानेंगे कि ह्यूमस क्या है, एसिडिक नेचर का होता है, ये डार्क कलर का होता है, इस और ये अमरफस होता है और ऑर्गेनिक कंपोनेंट है soil का। एक क्या है, ये ऑर्गेनिक कंपोनेंट है और ये हाई न्यूट्रिएंट है। ये ह्यूमस जो है वो हाई न्यूट्रिएंट है। अगर soil में किसी भी टाइप के soil में अगर ये ह्यूमस कंटेंट हाई है तो ये बहुत ही अच्छी बात होती है, लेकिन इसका अवेलेबिलिटी बहुत ही कम होता है। सभी soil में एक तरह का ह्यूमस नहीं होगा। एक और इसमें खास बात है कि सी ओ ओ एच ग्रुप यानी कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप इसमें सबसे ज़्यादा हाई होता है, ठीक है। अब इसके बाद हम समझते हैं कि ह्यूमिक सब्सटेंसेस क्या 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 नेचर होगा, एसिड के साथ कैसा ये बिहेव करेगा, बेस के साथ कैसा करेगा। तो ह्यूमिक सब्सटेंसेस यानी ह्यूमस जो है वो एक्सट्रैक्टेड हम लोग करते हैं डाइल्यूट अल्कली सॉल्यूशन से, ठीक है ना, यानी कि बेस से, dilute dilute in alkali solution. अब ये ह्यूमस है, ये दो तरह से शो करेगा, एक प्रेसिपिटेट हो जाएगा या फिर एक सॉल्यूशन के साथ होगा। अगर ये जो प्रेसिपिटेट वाला पार्ट है उसे हम ह्यूमिन बोलेंगे, जो प्रेसिपिटेट कर जाएगा उसे हम ह्यूमिन बोलेंगे। और इसका नेचर क्या होता है, ये इनसॉल्यूबल इन बेस होता है, ठीक है। और सॉल्यूशन जो होगा वो एसिडिक सॉल्यूशन होगा, और सॉल्यूशन उसका, उस सॉल्यूशन का पीएच लगभग वन, वन से टू के आसपास होगा, ठीक है। अब वो, वो भी इसमें दो तरह का होगा, एक होगा ह्यूमिक एसिड, एक होगा फल्विक एसिड। ह्यूमिक एसिड ये प्रेसिपिटेट हो जाता है, ठीक है, और एक फल्विक एसिड ये पूरे तरह से घुल जाता है, यानी सॉल्यूबल होता है एसिड में भी और बेस में भी। इससे अक्सर क्वेश्चन पूछा, पूछा गया कि फल्विक एसिड और ह्यूमिक एसिड और ह्यूमिन में कौन जो है वो सॉल्यूबल होता है एसिड में भी और बेस में भी। तो इसमें आपको याद रखना है कि फल्विक एसिड जो है वो सॉल्यूबल होता है एसिड में भी और बेस में भी, और ह्यूमिक एसिड जो होगा वो सॉल्यूबल इन बेस होगा बट इनसॉल्यूबल इन एसिड होगा। अब चलिए देखते हैं कि ऐसा होता क्यों है, क्योंकि ह्यूमिन, ह्यूमिन जो है, ह्यूमिन वो स्टेबल है। क्यों स्टेबल है? क्योंकि उसका मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूलर साइज जो होता है वो लार्ज होता है, इसलिए वो क्या कैसा होगा, स्टेबल होगा। दूसरे, दूसरी बात है कि ह्यूमिक एसिड जो होगा वो मीडियम होगा, उसका मॉलिक्यूलर वेट बोलिए या उसके मॉलिक्यूल का साइज जो बोलिए वो क्या है, मीडियम टाइप का होगा। और फल्विक एसिड जो है वो स्मॉलर साइज मॉलिक्यूल से और उसका मॉलिक्यूलर वेट भी लो होता है, इसलिए ये क्या है, लीस्ट स्टेबल होता है और ये जल्द सॉल्यूबल होता है किसमें, एसिड में भी और बेस में भी, ठीक है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन और आने का संभावना है कि सी ई सी यानी कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी इन तीनों में से सबसे ज़्यादा किसका होगा। तो याद रखिएगा कि कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी सबसे ज़्यादा फल्विक एसिड का होता है, फिर ह्यूमिक एसिड का होता है, फिर ह्यूमिन का होता है। यानी सबसे कम अगर सी सी ई सी पूछा जाए तो ह्यूमिन का होगा और सबसे ज़्यादा C E C cation exchange capacity पूछा जाए तो फल्विक एसिड का होगा। तो ये जो टॉपिक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे अक्सर क्वेश्चंस आते हैं, तो आप इसे ध्यान रखिए। Thank you.